आंतरिक व्यापार और बाह्य अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के अंतर को जानने के बाद आइए हम आगे बढ़ते हैं और अपने अगले बिंदु की ओर चलते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का क्षेत्र क्या है, scope scope of international business. अगर आप वर्ल्ड वाइड देखें तो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का जो स्कोप है बहुत ही बड़ी मात्रा में या बहुत ही विस्तृत है हम कह सकते हैं। आज आप फैशन में देख लें या फिर आप खाने पीने की चीज़ों में देख लें या फिर आप सेवाओं में देख लें, बहुत सी अलग अलग फील्ड में ये जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है या बिजनेस है ये क्या कर रहा है, विस्तार कर रहा है अपना। आप फैशन की ही बात करें तो आप देखते हैं कि एक देश के कपड़े पहनने का तरीका दूसरे देश के कपड़े पहनने के तरीकों से एकदम अलग है। न कि कपड़े के पहनने का तरीका बल्कि वहाँ के डिज़ाइंस, कलर सब कुछ डिफरेंट है, जो कि कई बार ऐसा भी होता है कि हमें एज ए कस्टमर अट्रैक्ट करता है। तो केवल हम ही नहीं, ये हम ग्लोबली बात कर रहे हैं, तो जब ग्लोबल बिजनेस की बात कर रहे हैं तो आप देखते होंगे कई ग्लोबल ब्रांड्स जो है हमारे देश में भी अवेलेबल हैं अलग-अलग तरीके से, न कि केवल कपड़ों के ब्रांड बल्कि जूतों के ब्रांड, इसके अलावा ऐसे कई प्रोडक्ट्स हैं जो फैशन के अंतर्गत आते हैं। अब फैशन पे बात कर ली हमने, इसके अलावा हम बात कर सकते हैं कि ऐसी कई और चीज़ें हैं जैसे कि सेवाओं की बात करें तो इसमें बैंकिंग, बीमा, इंश्योरेंस, ये सारी चीज़ें आती हैं। ये भी एक इंटरनेशनल ट्रेडिंग का तरीका है। हम आगे बढ़ते हैं, उसके बाद कर, बात करते हैं इन बिंदुओं पर हम डिटेल में चर्चा करेंगे, इसलिए हम इन्हें बिंदुओं के रूप में लेते हैं। आइए और बिंदुओं के रूप में लेकर के इन्हें हम और अच्छी तरीके से जानने और समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम पहली बात करें तो ट्रेडिंग की बात करते हैं। भारत में कुछ ट्रेडिंग हाउसेस हैं जिसे आप जान सकते हैं, द एक्सपोर्ट हाउस और स्टार ट्रेडिंग हाउसेस। इसी तरह जापान में भी ट्रेडिंग हाउस है जिसे इंटरनेशनल ट्रेडिंग हाउस कहते हैं। ट्रेडिंग करना मतलब किसी भी तरीके के व्यवसाय को करना, अलग-अलग तरीके के व्यवसाय को करना। इसके अलावा हम सेवा की बात करें तो ट्रैवलिंग, ट्रैवलिंग के अलावा भी अगर आप देखें तो बीमा, बैंकिंग, आईटी परामर्श, ये ऐसी नई तरीके की सेवाएँ हैं जो कि एक ग्लोबल रूप से विस्तार और विकास कर रही हैं और ये जो है अंतर्राष्ट्रीय बिजनेस का पार्ट बन गई है। आगे बढ़ते हैं अगले बिंदु की ओर। अगला बिंदु है माल तैयार करना एवं विपणन करना। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि जिस देश में कच्चा माल अच्छी क्वांटिटी में और अच्छी क्वालिटी में मिलता है, वहाँ पर एक फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद को तैयार किया जाता है और उनकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी तैयार करके उसे ग्लोबल रूप से क्या किया जाता है, उसको प्रेजेंट किया जाता है, ताकि वो अपने ही देश में नहीं बल्कि विभिन्न देशों में भी वो लोगों तक पहुँच सके, उसके कस्टमर्स बढ़ सके।
और वो क्या करे, ग्लोबली वो ब्रांड क्या है, राज करे और उसका बिजनेस बढ़ सके। तो ये बहुत सारे डिफरेंट प्रोडक्ट्स में होता है। तो इसे हम माल तैयार करना तथा विपणन के एक छोटे से एग्जाम्पल की तरह या उदाहरण की तरह समझ सकते हैं। अगला बिंदु कहता है सोर्सिंग एवं विपणन। सोर्सिंग क्या होती है? कुछ रिसोर्सेस या संसाधन जो हमें आसानी से अच्छी मात्रा में अच्छी क्वालिटी के साथ मिल जाएं और साथ ही साथ उसे विपणन करना भी उसका क्या हो सके, आसान हो सके। अब ये सोर्सेज यानी इन कच्चे माल को या उन माल को जिन्हें तैयार करके एक अंतिम उत्पाद बनाया जा सकता है, उसे कम कॉस्ट पर प्राप्त करके उसकी मार्केटिंग करके जो मैन्युफैक्चरर्स इन रॉ मटेरियल को यूज़ करके फाइनल गुड या अंतिम उत्पाद बनाते हैं उन तक पहुंचाना, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, विपणन करना पड़ेगा। तो इस तरीके के व्यवसाय भी जो है इंटरनेशनल व्यवसाय के अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले बिंदु की ओर, वो है उत्पादन के लिए ग्लोबल सोर्सिंग। ये जो है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, बहुत बड़े बड़े प्लांट्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे हम, कि यहाँ पे बड़ी मात्रा में निर्माण कार्य किया जाता है या उत्पादन कार्य किया जाता है ताकि ग्लोबल रूप से वस्तुओं को क्या किया जा सके, ग्लोबल सोर्सिंग किया जा सके या वस्तुओं को उपलब्ध कराया जा सके। तो यहाँ पर उत्पादन के लिए ग्लोबल सोर्सिंग की बात हुई। तो ये कुछ ऐसे हमने बात करी जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के क्षेत्र है, लेकिन इसका एक और इम्पॉर्टेंट या महत्वपूर्ण बिंदु है जो कि है विदेशी विनियोग। देखिए, विदेशी विनियोग जो होता है दो माध्यमों से होता है। पहला है विदेशी प्रत्यक्ष विनियोग, जिसे हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं। इसमें जो होता है, जो विदेशी निवेशक होते हैं उत्पादन क्रियाओं हेतु दूसरे देश में विनियोग करते हैं, और जो दूसरा है वो उसे पोर्टफोलियो विनियोग कहते हैं। विदेशी निवेशक के द्वारा दूसरे देश की कंपनियों में इसे विनियोग किया जाता है। तो कुछ ये ऐसे बिंदु थे जिनके द्वारा हमने अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के क्षेत्र को जाना, और इसको जानने के बाद हम यह समझ सकते हैं कि जो विदेशी व्यापार है वो उसका विकास और विस्तार कितने बड़े रूप में हुआ है और उसने अपने पांव कितनी दूरी तक पसारे हुए हैं, और ये अब आज की डेट में ये इंटरनेशनल बिजनेस जो है ये कितना इम्पोर्टेंट हो गया है किसी भी देश के लिए अपने आप को फाइनेंशियली स्ट्रांग बनाने के लिए। तो इस तरीके से हमने देखा है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का क्षेत्र क्या है। आइए अब हम देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के महत्व या लाभ क्या-क्या है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के महत्व या लाभ।
जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जो दर्शाते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के क्या महत्व हैं या लाभ हैं। आइए हम इस बिंदुओं की एक एक करके चर्चा करते हैं। पहला बिंदु आपको दिख रहा है, वो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम विभाजन एवं विशिष्टीकरण। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं श्रम विभाजन और विशिष्टीकरण की। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि आजकल इस तरीके के व्यवसाय में, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में जो देश हैं वो क्या करते हैं, इजीली अवेलेबल रिसोर्सेस या आसानी से प्राप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके अच्छी मात्रा में, अच्छी क्वालिटी में उत्पादों को का निर्माण करते हैं। अब ये क्या करते हैं, यहाँ पर उनका विशिष्टीकरण होता है, ठीक है। ऐसी ही चीज़ें क्या होती है दूसरे देशों में भी की जाती है कि उन्हीं वस्तुओं का उत्पादन किया जाएगा कि जो कि कम कीमत पर अच्छी क्वांटिटी में और अच्छी क्वालिटी में बन सके, बाकी के लिए वो दूसरे देश पर निर्भर हो जाते हैं। तो पहला जो पॉइंट है वो यही कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम विभाजन एवं विशिष्टीकरण। यहाँ पर बात आती है कि प्रत्येक देश अपने देश में ही उपलब्ध नेचुरल रिसोर्सेस यानी प्राकृतिक संसाधनों का अच्छी तरीके से उपयोग करके अच्छे गुण के उत्पादों का निर्माण करता है और उसका क्या करता है, उसे निर्यात करता है या उसके, उसको INTERNATIONAL BUSINESS में उपयोग में लाता है और ये उन उत्पादों को अपने विशिष्टीकरण के अंतर्गत ले आता है। अगला बिंदु है प्राकृतिक साधनों का सर्वोत्तम उपयोग। जैसे कि मैंने इसके पहले पॉइंट में आपको समझाया, उसी तरीके से प्राकृतिक साधनों का सर्वोत्तम उपयोग किया जाता है, न कि केवल उसे एक ही तरीके से एक ही प्रकार के अंतिम उत्पाद बनाए जाते हैं, लेकिन साथ ही साथ उनको और अच्छे तरीके से किस प्रकार उपयोग में लाया जा सकता है वो इन चीज़ों का भी ध्यान में रखा जाता है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो अगर हमारा देश कृषि प्रधान देश है तो इसमें से जो उत्पन्न हमारे खाद्य पदार्थ हैं, है ना, या अनाज हैं, उन्हें हम डायरेक्टली भी कई बार क्या करते हैं, एक्सपोर्ट कर देते हैं। लेकिन इन अनाज से बनने वाले कुछ खाद्य पदार्थ जिसे हम बना करके उसको प्रिजर्व करके रखते हैं और उसके बाद उसको दूसरे देशों में क्या करते हैं, निर्यात करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। तो इस तरीके से भी प्राकृतिक संसाधनों का हम बहुत ही अच्छे तरीके से उपयोग करते हैं। जैसे कई बार आपने उदाहरण के लिए देखा होगा कि आपके घर में कुछ ऐसी सब्जियां रहती हैं जिन्हें आपके मम्मी क्या करती हैं, उनके छिलकों को उतार देती हैं और उन सब्जियों को छील करके उनको काट करके उनकी सब्ज़ी बना देती है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि उनके जो छिलके होते हैं उनकी चटनी भी वो बहुत अच्छे तरीके से बनाती हैं।
ये एक छोटा सा उदाहरण था कि किसी भी संसाधन का कितनी अच्छी तरीके से उपयोग किया जा सकता है, बस। या इसका जो है किसी भी तरीके से अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय से कोई लेन देन नहीं है। संसाधनों का उत्तम सदुपयोग करना, ये छोटे से उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं। लेकिन अगर हम अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय की बात करें तो इसी तरीके से जैसे मैंने पहला उदाहरण बताया कि खाद्य पदार्थों को डायरेक्टली एक्सपोर्ट कर देना और दूसरी चीज़ उनसे क्या करना, उनसे उत्पादों का निर्माण करना, उनको प्रिजर्व करना, पैक करना और उसको शानदार तरीके से प्रेजेंट करते हुए उनकी मार्केटिंग करना और उसके बाद उनको ग्लोबल रूप से क्या कर देना, एक्सपोर्ट कर देना। ये है प्राकृतिक संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग। आगे बढ़ते हैं, अगला जो बिंदु है वह है सस्ती वस्तुओं की उपलब्धि। अब बच्चों जैसे कि जो चीज़ आपके पास है, ठीक है, वो आपको सस्ते में ही उपलब्ध हो जाएगी, लेकिन जो चीज़ें बाहर से आ रही हैं वो थोड़ी कॉस्टली पड़ेगी। तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय से आप ये भी समझ सकते हैं कि कई बार आपको सस्ती वस्तुएँ भी प्राप्त होती हैं, लेकिन कई बार थोड़ी कॉस्टली। जैसे ब्रांडेड चीज़ों की ही बात करें तो कंपैरेटिवली वो लोकल प्रोडक्ट से थोड़े महँगे होते हैं, लेकिन अगर यहीं का कोई निर्माण करता या मैन्युफैक्चरर जो है दूसरे देश में जाए और वहाँ के रॉ मटेरियल, कच्चे माल को उपयोग करके उस प्रोडक्ट को बनाए और उसके बाद उस प्रोडक्ट को अपने देश में क्या करें, निर्यात करें, तो वहाँ पे वो क्या करते हैं, उस कॉस्ट को थोड़ा कम करके बेचते हैं। यहाँ पे हमें क्या मिला कि कम कीमत पर अच्छी वस्तुएँ प्राप्त हो गई। आगे बढ़ते हैं अगले बिंदु की तरफ। अगला बिंदु कहता है उच्च जीवन स्तर। जब जो जनता है वो फाइनेंशियली स्ट्रांग होगी तो वो अपने आप उस देश के लोगों का जीवन स्तर अपने आप ऊंचा बढ़ेगा। अब ये फाइनेंशियली स्ट्रांग कैसे होंगे, इसके लिए डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो अभी हम पढ़ रहे हैं वो है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के महत्व। यानी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है औद्योगिक रूप से भी और अलग-अलग तरीकों से भी क्या करता है, हमारे देश को या विभिन्न देशों को उसकी फाइनेंशियल कंडीशन को स्ट्रॉन्ग करने में और वहाँ के लोगों का जीवन स्तर सुधारने में मदद करता है। आगे बढ़ते हैं अगले बिंदु की तरफ। अगला बिंदु कहता है कि नए-नए उद्योग धंधों को प्रोत्साहन देना। बिल्कुल सही बात है, जो ये इंटरनेशनल मार्केट है वो अलग-अलग उद्योग धंधों को प्रोत्साहित करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें तो हमारे देश में ऐसे कई प्रदेश हैं जो अपने अपने यूनिकनेस के लिए जाने जाते हैं। कहीं किसी की मिठाई फेमस है, कहीं किसी के कपड़े फेमस हैं, कहीं किसी का कल्चरल वर्क आर्ट फेमस है, तो कहीं किसी की खूबसूरती फेमस है। मतलब अलग-अलग तौर पर ये बिज़नेस चलाए जाते हैं। अगर आप जहाँ किसी का खाद्य पदार्थ फेमस है तो वो उसको ज़्यादा मात्रा में मैन्युफैक्चर करके क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। या कहीं का साड़ियाँ फेमस है, मान लीजिए कपड़ा फेमस है तो वो एक्सपोर्ट होता है। साथ ही साथ अगर कहीं की खूबसूरती फेमस है तो लोग बाहर से वहाँ पर उसे देखने आते हैं। छोटी सी चीज़ बताऊंगी, जैसे हमारे देश में बहुत सी खूबसूरत वादियाँ हैं, साथ ही बहुत ही खूबसूरत स्थल हैं। जैसे कि मान लीजिए आप ताजमहल की बात लें तो वहाँ पे फॉरेनर्स, कई फॉरेनर्स आते हैं और उस ताजमहल की खूबसूरती देखने का आनंद उठाते हैं। साथ ही साथ हमारे देश की घाटियों के पास इतनी खूबसूरती है, लोनावाला में या इसके अलावा कश्मीर के आसपास की घाटी आप देखें तो वहाँ पर कई फॉरेनर्स आते हैं और वो वहाँ के आनंद को लेते हैं। इससे क्या हो रहा है कि हमारे देश में इसी बहाने बाहर की करेंसी आती है। ये सब जो चीज़ें हैं वो इंटरनेशनल ट्रेडिंग के अंतर्गत ही आता है। आगे बढ़ते हैं अगले बिंदु की ओर, मूल्य वृद्धि पर रोक। ये जो बिंदु है वो ये बताता है कि इंटरनेशनल जो बिजनेस है वो मूल्य वृद्धि पर रोक लगाता है। इससे क्या फ़ायदे हैं? देखिए, अब मार्केट में इतना कंपटीशन है, लेकिन मार्केट में सस्टेन करना है और अच्छी क्वांटिटी में, अच्छी क्वालिटी में प्रोडक्ट क्या है मार्केट में कस्टमर्स को देना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि ऐसी कीमतों को निश्चित करना पड़ेगा जो कि कस्टमर्स के पॉकेट में आ सके। अब क्योंकि कंपटीशन ज़्यादा है, अगर मोनोपोली होती, मतलब कि अगर कोई व्यवसाय केवल एक व्यक्ति के द्वारा चलाया जा रहा है, तो उस स्थिति में वो हो सकता था कि ज़्यादा कीमतों पर उन वस्तुओं को या उन उत्पादों या सेवाओं का व्यवसाय करता। लेकिन आज इस स्थिति में अगर हम देखें तो ग्लोबल रूप से अगर हम देखें तो बिज़नेस जो है वहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में कंपटीशन पाया जाता है। तो कंपटीशन में सस्टेन करने के लिए, मार्केट में बने रहने के लिए और अपने ब्रांड को बनाए रखने के लिए, अपने व्यवसाय को निरंतर चलाए रखने के लिए यहाँ पर मूल्य वृद्धि पर रोक लगाई जाती है। अगला बिंदु आइए देखते हैं। अगला बिंदु है विदेशी विनिमय की प्राप्ति। फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है अर्धविकसित देशों के लिए और विकासशील देशों के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो होता है थोड़ी सी फंड की कमी होती है और जब इंटरनेशनल मार्केट से वहाँ पर इन्वेस्टमेंट होता है तो यहाँ पर जो फाइनेंशियल कंडीशन है या आर्थिक स्थिति है वो सुदृढ़ हो जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है विकासशील देशों के लिए, साथ ही साथ अर्धविकसित देशों के लिए भी।
आगे बढ़ते हैं, अगला बिंदु है संकट काल में सहायता। आपने देखा होगा कि अक्सर आप न्यूज़ में देखते हैं कि कहीं पर सूखा पड़ गया, कहीं पर आग लग गई, साथ ही साथ किसी देश में बहुत बड़ी मात्रा में तूफान आ गया, तो उस स्थिति में क्या करते हैं कि जो पड़ोसी देश होते हैं वो क्विक वहाँ पर रेस्क्यू करते हैं। बहुत जल्द ही वो कोशिश करते हैं पड़ोसी देशों के के लोगों की जान बचाने के लिए, है ना, वहाँ पर मदद पहुँचाने के लिए। तो यहाँ पर संकट काल में सहायता की बात आती है कि एक अच्छा इंटरनेशनल बिजनेस, एक अच्छा बिजनेस टर्म्स होने की वजह से क्या होता है कि देश जो होते हैं जब संकट काल आता है, जैसे हुआ सूखा पड़ गया या भूकंप आ गया या तूफान आ गया, बाढ़ आ गया, सुनामी आ गई, इन स्थितियों में जो इफ़ेक्टिव देश होते हैं या प्रभावित देश होते हैं उनको रेस्क्यू करने के लिए, उनको सहायता पहुंचाने के लिए क्या करते हैं, वहाँ पर मदद करते हैं या सहायता प्रदान करते हैं विभिन्न तरीकों से। अंतिम बिंदु की ओर आगे बढ़ते हैं। अंतिम बिंदु कहता है सभ्यता तथा सांस्कृतिक सहयोग। बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको बताया कि हर एक देश अपने आप में यूनिक है, वहाँ की सभ्यता और वहाँ की संस्कृति नेचुरल रिसोर्सेज के साथ साथ डिफरेंट है। हम एक छोटे से एग्जाम्पल से समझ सकते हैं, हमारे देश में ही अगर हम देखें तो हर एक स्टेट की अपना डिफरेंट कल्चर है। जहाँ गोवा के लोग बहुत ही ओपन माइंडेड और ओपनली रहते हैं, वहीं पर आप देखें तो साउथ में लोग ओपन रहते हैं लेकिन सलीके से रहते हैं। एक खूबसूरत पहनावा है। हालांकि देश के हर कोने का एक अपना खूबसूरत पहनावा है, एक अपना अलग कल्चर है, लेकिन एक अपनी सभ्यता भी है जो हर उस प्रदेश की एक खूबसूरती, एक यूनिकनेस को बताता है। तो यहाँ पर अगर हम विदेशी व्यापार की बात करें तो हम इसमें ट्रैवलिंग को बात कर सकते हैं, या लोग जो बाहर से आते हैं और साथ ही साथ हमारे देश की सभ्यता और संस्कृति पर रिसर्च भी करते हैं, साथ ही साथ जानने की कोशिश भी करते हैं। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं से क्या होता है, वो फाइनेंशियल सपोर्ट क्या होता है हमारे देश को ही पहुंचता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के क्या महत्व तथा लाभ हैं।